श्री गणेशा, भाग चार। कुबेर अपने सेवकों से भोजन परोसने के लिए कहता है। एक एक करके सेवक भोजन लेकर आने लगे। भगवान गणेश भोजन बार बार लाने की प्रतीक्षा ना करके कुबेर से बोलते हैं।
इस तरह बीच बीच में भोजन परोसने से अच्छा है कि आप सारे व्यंजन एक बार ही मांग लें।
ये सुनकर कुबेर बड़ा खुश हो जाता है। उसे लगता है कि भगवान गणेश ने ऐसा भोजन आज तक देखा ही नहीं है, इसलिए सब व्यंजन एक साथ मंगवा रहे हैं। तब कुबेर अपने सेवकों से कहता है कि सारे व्यंजन ले आओ। तभी मूषक भगवान गणेश से कहता है कि
हे प्रभु, जल्दी से भोजन शुरू करें, मुझे बहुत तेज भूख लगी है।
धीरज रखो मूषक, पहले मैं भोजन करूँगा। कुबेर जी, मैं जैसे ही भोजन की शुरुआत करूँ, मेरा पात्र खाली होने से पहले उसमें भोजन डल जाना चाहिए।
जो आज्ञा प्रभु, आप तो बस इस स्वादिष्ट भोजन का आनंद लीजिए, जितना खाना है उतना खाइए।
भगवान गणेश भोजन को पात्र में डलवाते हैं और भोजन शुरू करते हैं तथा अपने आठों हाथों का इस्तेमाल करते हुए भोजन खाने लगते हैं। भगवान गणेश को इस तरह भोजन करता देख कुबेर के माथे पर चिंता की लकीरें आ जाती है।
महाराज कुबेर, भोजन तो अत्यंत स्वादिष्ट है, किंतु बहुत ही थोड़ा है। खाना खाते खाते तो मेरे हाथ ही रुक रहे हैं। कृपया भोजन जल्दी जल्दी परोसा जाए।
भगवान गणेश को इतना जल्दी जल्दी भोजन करता हुआ देखकर मूषक जो वहीं बैठा हुआ था, अपने मुंह में आ रहे पानी को किसी भी तरह रोक रहा था। हाथ जोड़कर भगवान गणेश से कहता है,
हे प्रभु, लगता है आज आप अत्यधिक भूखे हैं। क्या सारे ब्रह्मांड का खाना आज ही समाप्त करना है? इस तरह तो मैं भूखा ही रह जाऊंगा प्रभु।
चिंता न करो मूषक, मैं तुम्हें भूखा नहीं रहने दूंगा। क्या तुम्हें पता नहीं है, महाराज कुबेर के महल में अन्न धन के बहुत बड़े बड़े भंडार हैं, जो कभी भी खत्म नहीं हो सकते। मैंने सही कहा ना कुबेर महाराज?
भगवान गणेश फिर भोजन शुरू करते हैं। उन्हें भोजन करता हुआ देखकर मूषक अब निराश हो चला था।
प्रभु, इस तरह तो मैं भूखा ही रह जाऊंगा। आपने तो सारा ही भोजन चट कर दिया।
सच कहा था कुबेर महाराज आपने, भोजन बहुत ही स्वादिष्ट है, किंतु ये क्या, सारे पात्र धीरे धीरे खाली हो रहे हैं। मंगवाइए ना, और भोजन मंगवाइए।
तभी कुबेर अपने सेवकों की तरफ देखते हैं। सारे सेवक सिर ना में हिलाते हैं। भगवान गणेश ने सबके लिए बनाए गए भोजन को स्वयं ही ग्रहण कर लिया और अब रसोई में सब भोजन समाप्त हो गया था।
क्या हुआ कुबेर महाराज, आपके सेवक भोजन नहीं ला रहे? भोजन बहुत ही अच्छा बना है, मेरा पेट भर गया है, लेकिन मेरा मन नहीं भर रहा है, और जब तक मेरा मन नहीं भरता तब तक मैं भोजन करता ही रहता हूँ, इसलिए आप जल्दी जल्दी भोजन मंगवाइए।
हे प्रभु, वो ऐसा है कि भोजन समाप्त हो गया है और रसोई में बनाने के लिए भी कुछ नहीं बचा है।
ये सुनकर भगवान गणेश मंद मंद हंसने लगते हैं।
<laughs> क्या कहा आपने? भोजन समाप्त हो गया और अब आपकी रसोई में अन्न का एक दाना भी नहीं बचा है। इतने बड़े कुबेर महाराज के यहाँ अन्न का दाना नहीं है, ये हमारा कैसा सत्कार है? आपके इस सोने के बने हुए भवन में इतने हीरे मोती जड़े हैं, किंतु आपके यहाँ आए हुए अतिथि अभी भी भूखे हैं।
हे प्रभु, अब मैं आपसे क्या कहूँ?
कुबेर महाराज, कुछ भी बोलो, लेकिन मुख से बड़ा बोल मत बोलो। तुमसे तो अच्छा वो किसान है जो स्वयं भूखा रह लेगा, लेकिन दूसरों के पेट की अग्नि शांत करता है।
हे प्रभु, हे भगवान, मैं आपके कहने का तात्पर्य समझ गया हूँ। मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझसे भूल हो गई है प्रभु, और मैं अपनी भूल स्वीकार करता हूँ। मैं समझ गया हूँ प्रभु कि इस धन दौलत पर अभिमान नहीं करना चाहिए।
ये बात हमेशा स्मरण रहे कुबेर महाराज कि एक अन्न का दाना जो समय पर आपकी भूख मिटा दे, वो आपके इन हीरे मोती सोने चांदी से ज्यादा मूल्यवान है।
भगवान गणेश की कही हुई बात सुनकर कुबेर महाराज भगवान गणेश से अपनी की गई भूल की क्षमा मांगते हैं।
हे प्रभु, मुझे आपकी ये बात सदैव याद रहेगी, किंतु मैं ये बात कभी नहीं भूल पाऊंगा कि आपके एक समय का भोजन भी भरपेट नहीं करवा पाया मैं।
कुबेर की बात सुनकर वहां बैठा हुआ मूषक कहता है,
कुबेर महाराज, आप प्रभु ही नहीं बल्कि मेरी भूख भी शांत नहीं कर पाए हैं। हाँ।
मूषक की बात सुनकर भगवान गणेश मूषक से कहते हैं,
मूषक, तुम्हें भूखा रखने में महाराज कुबेर का कोई दोष नहीं है।
हे प्रभु, आपने मुझे भोजन कर लेने दिया होता तो मेरा पेट एक दो ग्राम में ही भर जाता।
इसलिए तो मैंने तुम्हें भोजन नहीं करने दिया, क्योंकि मैं जानता था कि अगर तुम्हारा पेट भर जाता है तो कुबेर महाराज का घमंड फिर भी खत्म नहीं होता और कभी भी उन्हें अपने शब्दों पर गिलानी ना होती। उन्हें हमेशा यही लगता कि उनके द्वारा परोसे गए भोजन से कम से कम एक का तो पेट भरा।
आप महान हैं प्रभु, मुझे क्षमा कीजिए भगवान।
तभी भगवान गणेश कहते हैं, अगर तुम्हें मूषक ने क्षमा कर दिया है तो फिर मन में ग्लानि ना लाएं और हमारे लिए मोदक का प्रबंध करे, एक मोदक भी चलेगा। ये सुनकर महाराज कुबेर प्रसन्न हो जाते हैं और अपने सेवकों से कहते हैं कि कहीं से भी मोदक का प्रबंध करो। कुछ समय पश्चात एक सेविका मोदक लेकर आती है और मोदक खाने के पश्चात
वाह, अत्यंत स्वादिष्ट। महाराज कुबेर, इस मोदक से तो मेरा पेट और मन दोनों भर गया है।
किंतु प्रभु, मैं तो अभी भी भूखा हूँ।
चिंता मत करो मूषक, ये सारे मोदक अब तुम्हारे हैं।
मूषक प्रसन्न हो जाता है और मोदक खाने लगता है।
कुबेर महाराज, आपके द्वारा परोसा गया भोजन अत्यंत स्वादिष्ट था, पर मोदक ने तो हमारा मन और पेट दोनों ही भर दिया है। हमें आपका आदर सत्कार अच्छा लगा और हम बहुत प्रसन्न हो गए। आज आपको जो चाहिए हम आपको देंगे।
हे प्रभु, आपकी कृपा से मेरे पास सब कुछ है, किंतु बस एक ही कष्ट है।
कैसा कष्ट महाराज कुबेर, हमें बताइए, हम उसका भी निवारण कर देंगे।
भगवान गणेश की बात सुनकर महाराज कुबेर दोनों हाथ जोड़कर उनसे कहते हैं कि प्रभु आप अंतर्यामी हैं।
हे प्रभु, मेरा सौतेला भाई रावण मुझे सता रहा है।
अच्छा, तुम्हारा भाई रावण, हम्म, दैत्यों का राजा।
जी प्रभु, दैत्यों का राजा बनने के बाद भी उसकी लालसा कम नहीं हो रही है। बड़े बड़े राजा उसके अधीन हैं तथा वो और भी शक्तिशाली बनना चाहता है। इसलिए वो भगवान शिव की आराधना कर रहा है ताकि वह भगवान शिव के असीम शक्तियों को प्राप्त कर सके। अगर भगवान भोलेनाथ ने अपने भोलेपन में इस तरह का कोई भी वरदान रावण को दे दिया तो वो शक्ति के घमंड में चूर चूर हो जाएगा। इसलिए हे प्रभु, आप कुछ भी करके उसे शक्तिशाली होने से रोक दीजिए प्रभु।
अच्छा, तो ये बात है। हम्म, आप बिल्कुल भी चिंता ना कीजिए महाराज कुबेर, मैं आपको वचन देता हूँ, ऐसा समय आने पर मैं स्वयं रावण को रोक लूंगा और तुम्हारी सहायता करूंगा।
उधर हिमालय की पहाड़ियों पर दैत्यों का राजा रावण भगवान शिव की घोर तपस्या कर रहा था। हजारों लाखों सालों से वो एक पैर पर खड़े होकर भगवान की आराधना कर रहा था और उधर कैलाश पर्वत पर बैठे हुए भोलेनाथ रावण की प्रार्थना सुन लेते हैं।
हमारे भक्त ने हमें याद किया है पार्वती, हम अभी उससे मिलकर आते हैं।
यह कहकर भगवान वहां से अंतर्ध्यान हो जाते हैं और उसी स्थान पर पहुंच जाते हैं जहां रावण भगवान शिव की घोर तपस्या कर रहा था। तपस्या में रावण को लीन हुआ देखकर भगवान भोलेनाथ रावण से कहते हैं।
वत्स, तुम मुझे क्यों स्मरण कर रहे हो?
भगवान भोलेनाथ को अपने सामने प्रकट हुआ देखकर रावण भगवान भोलेनाथ से कहता है।
हे प्रभु, भोलेनाथ, आपको रावण का कोटि कोटि प्रणाम। आपने मुझे दर्शन देकर मुझे धन्य कर दिया है। मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हुआ रावण। मांगो, क्या वरदान मांगना चाहते हो? हे प्रभु, आप तो जानते ही हैं कि मैंने अपने परिश्रम से अपनी लंका को एक भव्य रूप दिया है। मेरा सारा राज्य सोने का है। जिस किसी की भी दृष्टि मेरे राज्य पर पड़ती है, उसकी आँखें चकाचौंध हो जाती है। किंतु हे भगवान, मेरे कुछ शत्रु हैं जिन्हें मेरी लंका एक आँख भी नहीं भाती। हे प्रभु, मैं चाहता हूँ कि मेरे इन शत्रुओं से मेरी लंका हमेशा सुरक्षित रहे। लंका की सुरक्षा के लिए मैंने तुम्हें एक से एक भयंकर अस्त्र शस्त्र दिए हुए हैं। तलवार, चंद्रहास दिया है, जिसका वार अचूक है। तुम्हारे पास मेरा दिया गया नागपाश बाण भी है, जो आक्रमणकारियों को अनेकों नागों में परिवर्तित कर उन्हें अपनी कुंडली में जकड़ सकता है, और तुम्हारे पास ब्रह्मास्त्र है। हे प्रभु, मैं जानता हूँ कि आपकी असीम कृपा है मुझ पर, किंतु मैं चाहता हूँ कि इन अस्त्र शस्त्रों से भी बढ़कर आप मुझे कोई ऐसा वरदान दें कि कोई शक्तिशाली से भी शक्तिशाली शत्रु मेरी लंका को भेद ना सके। मैं चाहता हूँ प्रभु कि मेरी लंका भी मेरी तरह अभेद हो जाए।
रावण की बात सुनने के बाद भगवान शिव अपने शिवलिंग को प्रकट करते हैं और रावण को देते हुए कहते हैं।
रावण, ये शिवलिंग लो और इसे लंका में स्थापित कर दो। तुम्हारी मनोकामना पूर्ण होगी। किंतु स्मरण रहे रावण कि इस शिवलिंग को लंका में स्थापित करने से पहले कहीं पर भी इसे भूमि पर मत रखना। अगर तुमने इसे भूमि पर रख दिया तो फिर तुम इस शिवलिंग को वहाँ से उठा नहीं सकते। आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु।
भगवान शिव रावण को शिवलिंग देकर वहाँ से अंतर्ध्यान हो जाते हैं और रावण शिवलिंग पाकर।
<laughs> अब मैं अजय हो गया हूँ। अब तीनों लोकों में मुझसे ज़्यादा शक्तिशाली और कोई नहीं है।
रावण को वरदान मिलते ही सारे देवता चिंतित हो जाते हैं तथा सब साथ मिलकर भगवान गणेश के पास जाते हैं। सब देवताओं को एक साथ वहाँ आया देखकर गणेश उनसे पूछते हैं।
आप सब देवता एक साथ? सब कुछ कुशल मंगल से तो है ना?
हे प्रभु, इस समय पर भयंकर संकट आने वाला है।
भगवान गणेश उनसे पूछते हैं कि किस प्रकार के संकट की बात कर रहे हैं। तब देवता कहते हैं।
हे प्रभु, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेरे भाई रावण के मन में खोट है। हे प्रभु, उसने पहले भी भगवान शिव की आराधना कर उनसे इतने सारे अस्त्र और शस्त्र प्राप्त कर रखे हैं कि वो पृथ्वी पर अभेद था। और प्रभु, इस बार उसने भगवान शिव से घोर तपस्या करके शिवलिंग को प्राप्त कर लिया है। अब उसकी शक्तियों की कोई सीमा नहीं है। अब वो भगवान शिव द्वारा दी गई शक्तियों से स्वर्ग और पाताल का भी राजा बनना चाहता है। हे प्रभु, कुछ कीजिए।
कुबेर और देवताओं की बात सुनने के बाद भगवान गणेश मंद मंद मुस्कुराते हैं।
<laughs>